Welcome to my SPD online study channel. देखिए, इस चैनल के माध्यम से आपको Airforce X और Y Group का English ka mock test और Airforce X Group का Physics का mock test, navy S S R double A, N D A, N D A का प्रीवियस ईयर्स का मोस्ट टारगेट क्वेश्चन, यहाँ पे जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, hiting क्वेश्चन है, टारगेट क्वेश्चन है, वही यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, जो आपके एग्जाम में सीधा हिट करेगा। ऐसा ऐसा क्वेश्चन है जो आप आराम से इसे प्रैक्टिस कीजिए, आपके एग्जाम में बिल्कुल हिट करना ही है। ऐसा नहीं है कि आप एक बार क्वेश्चन को देखिए, प्रैक्टिस कीजिए और देखिए यहाँ पे क्वेश्चन कैसा कैसा दिया गया है। बिल्कुल आपको एक बोला जाता है क्वेश्चन पढ़ने के बाद पता चलता है कि हाँ इस क्वेश्चन का लेवल कैसा है। सो बिना टाइम वेस्ट के हम लोग स्टार्ट करते हैं। Mock test नंबर सिक्स है, Physics का Mock test नंबर सिक्स है। अगर आप mock test one two three four five जो नहीं देखें तो उसे जाकर प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। English ka mock test भी वहाँ पे डाला गया है और Physics का Mock test भी है और English का टॉपिक वाइज भी आपका क्वेश्चन है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर Mock test नंबर सिक्स है। तो सबसे पहला क्वेश्चन बोला, एक रेडियो एक रेडियो एक्टिव पदार्थ का अर्ध आयुकाल बारह दशमलव पाँच घंटे हैं। यदि उसकी प्रारंभिक यदि उसकी प्रारंभिक मात्रा दो छप्पन ग्राम है तो उसकी मात्रा एक ग्राम होने में कितना समय लगेगा। तो सबसे पहले आप वीडियो को पॉज कीजिए और इसको खुद से सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। चलिए हम बताते हैं इसका आंसर। सबसे पहले इसका फार्मूला जो होता है एन बराबर N naught one by two का पावर एन होता है, ये आपको पता होगा, आपको इसका फार्मूला भी याद होगा। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देखिए, सबसे पहले देखेंगे यहाँ पर एन बटा एन नॉट, हम लोग लिखेंगे इसे वन बाई टू का पावर एन। उसके बाद हम लोग देखेंगे, बोल रहा है कि एक ग्राम यदि उसकी प्रारंभिक मात्रा दो सौ छप्पन ग्राम है तो उसकी मात्रा एक ग्राम होने में कितना समय लगेगा। तो सबसे पहले हम एन को वन लिखेंगे, यानी एक ग्राम बोल रहा है और एन नॉट है दो सौ छप्पन ग्राम प्रारंभिक। उसके बाद हम लोग लिखेंगे वन बाई टू का पावर एन। उसके बाद देखिए वन बटा दो सौ छप्पन को हम लोग लिख सकते हैं, यहाँ पर देखिए one, one by two hundred fifty six को हम लोग लिख सकते हैं one by two to power eight and one by two the power N. अब जब एन, जब देखिए यहाँ पर वन बाई टू का पावर एट और वन बाई टू का पावर एन, तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे एन बराबर हम लोग का आंसर एट आया। अब बोल रहा है यहाँ पर एक ग्राम होने में कितना समय लगेगा। तो सबसे पहले हम लोग तो एन बटा N naught one by two का पावर एन से फार्मूला से निकाल दिए एन बराबर एट। अब होता है तो जो टाइम पूछ रहा है टी बराबर एन इंटू टी हाफ। तो यहाँ पे हम लोग टी हाफ दिया हुआ है, देखिए एन तो हम लोग का हो गया एट, टी हाफ दिया है बारह दशमलव पाँच आवर्स, ये हम लोग का दिया था। अब जब इसे आप इंटू कीजिएगा तो यहाँ आपको, आपको यहाँ पे जो आंसर आएगा वन हंड्रेड आवर्स आएगा। तो आपका आंसर जो है बी will be right. सबसे पहले देखेंगे कि एन बराबर N naught but N naught into one by two का पावर एन होता है। इस फार्मूले से सबसे पहले हम लोग एन का मान निकालेंगे और टोटल टाइम निकालेंगे टी बराबर एन इंटू टी हाफ, तो इसका आंसर निकल जाएगा हंड्रेड आवर्स यानी सौ घंटा। इसे आप आराम से निकाल सकते हैं। देखिए ये मोस्ट टारगेट क्वेश्चन इन्हीं सब क्वेश्चन से आते हैं, बिल्कुल आपको डरना नहीं है। क्वेश्चन देखकर ऐसा नहीं लगना चाहिए कि ये क्वेश्चन नहीं पूछेगा। देखिए आप जो सोचते हैं जो क्वेश्चन नहीं पूछेगा आपके एग्जाम में वही हिट क्वेश्चन करता है। सो प्लीज़ आप ये मत सोचें कि क्वेश्चन कैसा आएगा, आप अपने जो आपका जो लक्ष्य है उसे टारगेट कीजिए और सीधा वहाँ पे वार कीजिए। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन बड़ा है, एक पिंड, एक पिंड जिसका द्रव्यमान एक किलोग्राम है किसी विषम झुके तल जिसका झुकाव कोण साठ डिग्री का है के ऊपरी सिरे से चलना शुरू करता है। यदि तल का गतिज घर्षण गुणांक 0.5 तथा तल की लंबाई 1 मीटर हो तो घर्षण के विरुद्ध किया गया कार्य होगा। देखिए आप इंग्लिश में भी इसको पढ़ सकते हैं, सॉरी आगे वाला जो क्वेश्चन है उसको इंग्लिश हम नहीं पढ़ पाए हैं। अब बॉडी उसको पहले हम दिखा देते हैं, एक मिनट। देखिए the half life period of a radioactive substance is 12.5 hours. If it if its initial quantity is 256 gram, then how long will it take to become 1 gram? आप इसे फाइंड कर लीजिएगा, हिंदी में हम आपको समझा दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, नेक्स्ट क्वेश्चन का a body whose mass is 1 kg start moving from the upper end of a rough inclined plane whose tilt angle is 60 degree. If the kinetic friction coefficient of the floor is 0.5 and the length of the floor is 1 meter, then the work done against the friction will be. देखिए सबसे पहले हम लोग इसे देखेंगे कि इसमें कार्य इसके बारे में पूछ रहा है कि इसका घर्षण के विरुद्ध किया गया कार्य होगा। तो घर्षण के विरुद्ध जो किया गया कार्य होगा तो सबसे पहले कार्य बराबर होता है W equal to F into D, यानी बल गुने विस्थापन जैसा हिंदी में पढ़ते हैं। W work equal to F into force into displacement. तो सबसे पहले हम लोग एफ निकालेंगे। यहाँ पे एफ निकालने के लिए जो फार्मूला होगा एफ बराबर mu M G cos theta, क्योंकि यहाँ पे एक, एक पिंड जो है a body whose mass is one K G starts, जो एक पिंड है वो इस विषम झुके कोण, मान लीजिए एक यहाँ से विषम कोण है 60 डिग्री। यहाँ पे कोई पिन रखा हुआ है, इसे नीचे खींचने में किया गया कार्य गति घर्षण के विरुद्ध किया गया कार्य हम लोग को फाइंड करना है। तो सबसे पहले हम लोग जो निकालेंगे एफ बराबर इसका फॉर्मूला होता है, सब एफ निकालेंगे तो एफ बराबर mu M G cos theta. तो एफ निकालें, एफ बराबर mu M G cos theta. F निकालेंगे तो म्यू का मान हम लोग का दिया है, ये म्यू है घर्षण गुणांक, म्यू का मान दिया है जीरो पॉइंट फाइव, एम हम लोग का दिया है वन के जी एंड जी हम लोग को पता है नाइन पॉइंट एट होता है, नाइन पॉइंट एट हो गया। उसके बाद जो है कॉस थीटा मान है, कॉस थीटा का सिक्सटी डिग्री, कॉस सिक्सटी डिग्री का मान होता है वन बाई टू। जब इसे हम लोग फाइंड करेंगे तो यहाँ पे आएगा two point four five, two से हम लोग इसे काटेंगे, यहाँ से टू से काटेंगे तो दो टू फोर जा eight point nine, four point nine होगा और इसे इन टू करेंगे तो हम लोग का two point four five newton इसका एफ का मान निकला। अब हम लोग जानते हैं कि F equal W equal to F into D, F का जो मान है वो हम लोग का टू पॉइंट फोर फाइव आ गया, टू पॉइंट फोर फाइव। उसके बाद जो डी का मान है वो डी है, इसमें कितना बोला है, एक पिंड जिसका द्रव्यमान एक किलोग्राम है उसके विषम कोण सिक्सटी डिग्री का है, ऊपरी सिरे से चलना शुरू करता है। यदि तल का गतिज घर्षण गुणांक जीरो पॉइंट फाइव तथा तल की लंबाई एक मीटर है, यानी विस्थापन जो हो रहा है वन मीटर हो रहा है, तो घर्षण के विरुद्ध किया गया, तो यहाँ पर हम लोग वन लिखेंगे, two hundred forty five, two point five है यहाँ पे, two point five, two point four five into one. अब इसमें जब हम लोग इसे इंटू करेंगे तो टू पॉइंट फोर फाइव हम लोग का जूल आंसर आएगा। इसे आप आराम से फाइंड कर सकते हैं, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है और बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, आप इसे आराम से फाइंड कर सकते हैं। तो देखिए इस यहाँ पर जो आंसर आएगा हम लोग का वो आंसर नंबर इसका है D, two point four five joule. So answer D will be right. Next question हम लोग देखेंगे कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। देखिए आप इसे इंग्लिश में पढ़ लीजिएगा, जिनको हिंदी इंग्लिश का प्रॉब्लम होता है वो अपना, उनके लिए भी ये क्वेश्चन बनाया गया है। अ गेंद, एक गेंद को नीचे की ओर गिराया जाता है, एक, एक सेकेंड बाद इसी बिंदु से एक अन्य गेंद को नीचे की गिर, नीचे की ओर गिराया जाता है, तो तीन सेकेंड बाद दोनों के बीच की दूरी है। A ball is drop downwards a second later, another land is drop down from the same point. After three seconds the distance between the two is. देखिए सबसे पहले हम लोग निकालेंगे इसको, सबसे पहले हम लोग जो फाइंड करना है, बोल रहा है एक गेंद को नीचे गिराया जाता है, यानी एक सेकेंड बाद इसी बिंदु से एक अन्य गेंद को नीचे गिराया जाता है, तो तीन सेकेंड बाद दोनों के बीच की दूरी क्या होगी। तो सबसे पहले हम तीन सेकेंड बाद इसका पहले हम दूरी निकालते हैं, एस थ्री।
तीन सेकेंड बाद हम इसका दूरी निकाल एस एस बराबर U T plus half A T square. तो एस बराबर U T plus half A T square से हम लोग जब फाइंड करेंगे तो यहाँ पर देखिए जी का मान जो है, यहाँ पर जी का मान दिया हुआ है टेन टेन मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। ठीक है, सबसे पहले एस बराबर U T plus half G T plus S three मान लीजिए एस बराबर, एक मिनट, यहाँ पे जो होगा आपका जी जो दिया हुआ है टेन मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। देखिए यहाँ पर हम लोग एस बराबर इसका फॉर्मूला होता है एस बराबर U T plus half A T square. तो सबसे पहले हम लोग थ्री सेकेंड बाद, थ्री सेकेंड बाद हम लोग इसे, इसका दूरी सबसे पहले फाइंड करेंगे। तो एस थ्री निकालेंगे, एस यू टी ये तो प्रारंभिक वेग है तो ये तो जीरो हो जाएगा, तो इसको हम नहीं लिख रहे हैं, यू टी हो जाएगा एस बराबर U T plus half A का मान है टेन, टी का मान है थ्री, यानी थ्री थ्री जा नाइन। जब इसे टू फाइव ज़ा टेन, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, एस थ्री हम लोग का यानी तीन सेकेंड बाद इसकी चली गई दूरी फोर्टी फाइव मीटर निकला। उसका बाद रहा एक सेकेंड बाद इसी बिंदु से एक अन्य गेंद निकाला जाता है, यानी एक सेकेंड बाद, यानी तीन सेकेंड में से एक सेकेंड हम घटा देंगे तो हम लोग के पास बचा दो सेकेंड, यानी एस टू हम लोग निकालेंगे तो एस टू का वन बाई टू, वैसे ही उसी फार्मूला से हम लोग निकालेंगे one by two ten into two का स्क्वायर करेंगे तो फोर, टू फाइव ज़ा टेन, यानी फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी मीटर। पहले हम लोग एस थ्री निकालेंगे तो फोर्टी फाइव मीटर आएगा, फिर एस टू निकालेंगे तो ट्वेंटी मीटर। एस टू इसलिए निकालेंगे क्योंकि एक सेकंड बाद बोल रहा है, तो इस एक सेकंड बाद यानी तीन सेकंड में से एक सेकंड फाइन माइनस करेंगे तो यहाँ पर बचेगा टू सेकंड। तो टू सेकंड बाद इसका हम लोग दूरी निकालेंगे। अब बोल रहा है कि दोनों के बीच के डिस्टेंस की जो दूरी होगी, दोनों के बीच की दूरी कितनी होगी, तो एस थ्री में से एस टू माइनस करेंगे तो फोर्टी फाइव में से ट्वेंटी माइनस करेंगे हम लोग, फोर्टी फाइव माइनस ट्वेंटी तो हम लोग पास आएगा twenty five metre. So answer आपका जो होगा वो सी will be right. बोल रहा है a ball is drop downward a second later another land is drop dropped down from the same point after three second the distance between the two is. देखिए ये क्वेश्चन आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में आया हुआ है। जो सबसे पहले हम लोग देखेंगे, ये आराम से क्वेश्चन आप बना सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है एक यदि सरल आवर्त गति कर रहे एक कण की कुल ऊर्जा ई है तथा इसके कंपन का आयाम ए है, तो तब ई एवं ई के ई एवं ए के बीच में जो संबंध है उसे बताना है। If the total energy of the particle doing the simple periodic motion is E and its amplitude of variation is A, then the relation between E and A is. देखिए हम लोग को पता है कि जो टोटल एनर्जी होता है एस एच एम में सिंपल हार्मोनिक मोशन में ई बराबर होता है हाफ M omega square A square. तो बोल रहा है जो ई है वो इसमें से कौन सा रिलेशन को डिफाइन करता है, तो यहाँ पे जो ई है, ई समानुपाती है यानी प्रोपोर्शनल है ए स्क्वायर के। तो आप देख सकते हैं इसका answer B will be right. ये भी बहुत बेसिक क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। नाभिक, देखिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में टकरा जाएगा इस बार। नाभिक के विखंडन में ऊर्जा उत्पन्न होती है क्योंकि देखिए जो आपका लास्ट वन न्यूक्लियस चैप्टर है या सेमीकंडक्टर, इस, इस तरह से एक दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में ऐसे देते हैं जिसे आप छोड़ देते हैं। बहुत सिंपल क्वेश्चन होता है, आराम से जब आप अगर अच्छे से कंसेप्ट आपका क्लियर होगा तो आराम से इसे कर ले जाएंगे। नाभिक के विखंडन में ऊर्जा प्राप्त ऊर्जा उत्पन्न होती है क्योंकि energy is generated in the fusion of nucleic because कुछ दरमियान ऊर्जा में परिवर्तन हो जाता है, विघटित, विघटित भागों की कुल बंधन ऊर्जा पैतृक नाभिक से अधिक होती है, विघटित भागों की कुल ऊर्जा पैतृक नाभिक से कम होती है, विघटित भागों की कुल ऊर्जा पैतृक नाभिक से तुल्य होती है। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा B. The total fastening energy of the dissolved, dissolved parts is greater than the parents nucleus. So answer B will be right. आपका आंसर जो बी होगा वो राइट होगा। आप इसे याद कर लीजिएगा। देखिए जो जो क्वेश्चन ऐसा लगे तो आप इसे याद कर लीजिएगा। तो बोल रहा है कि पी टाइप जर्मेनियम अर्धचालक प्राप्त करने के लिए इसकी डोपिंग निम्न में से किसके साथ होनी चाहिए। To obtain P type germanium semiconductor इस doping should be which of the following. तो इसका जो आंसर होगा देखिए जिसका वैलेंसी थ्री होता है अगर उसके साथ हम लोग डोपिंग करते हैं तो उस वही पी टाइप सेमीकंडक्टर बनाता है, और जिसका वैलेंसी फाइव होता है अगर उसे हम लोग, अ, जर्मेनियम में मिलाते हैं तो वो बनता है हम लोग का एन टाइप सेमीकंडक्टर। सो इसका आंसर जो होगा वो सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, निम्न में से कौन धनावेशित कण है। निम्न में से कौन धनावेशित कण है, अल्फा रेज है, बीटा रेज है, गामा रेज है या एक्स रेज है। तो इसका जो आंसर होगा वो अल्फा रेज होगा। अल्फा रेज जो है हम लोग का वो पॉजिटिव पार्टिकल्स है। नेक्स्ट देखते हैं, which of the following radiation has the highest penetrating power. निम्न में से किसकी विकिरण की भेदन क्षमता सबसे अधिक है। तो इसका आंसर होगा गामा किरण। गामा किरण का जो है उसका भेदन क्षमता सबसे अधिक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट देखते हैं, एक लंबी स्प्रिंग को दो सेंटीमीटर खींचा जाता है और इसकी स्थितिज ऊर्जा वी है। यदि स्प्रिंग को दस सेंटीमीटर खींचा जाए तो इसकी स्थितिज ऊर्जा होगी। 2 centimeter on a long spring is drawn and its potential energy is V. If the spring is drawn 10 centimeter, its potential energy will be. तो देखिए सबसे पहले हम लोगों ने इसका फॉर्मूला पता है, यू बराबर होता है हाफ के एस स्क्वायर, जो के है इसका कॉफिशियंट है, स्प्रिंग का कॉफिशियंट है। तो यू बराबर हाफ के एस स्क्वायर से हम लोग फाइंड करेंगे, यू बराबर हाफ के, पहले बोल रहा है कि एक लंबे स्प्रिंग को दो सेंटीमीटर खींचा जाता है, तो दो सेंटीमीटर को सेंटीमीटर को हम मीटर में भी चेंज करेंगे, सेंटीमीटर को हम मीटर में चेंज करेंगे तो उसका आंसर देखिए, सेंटीमीटर को मीटर में आप चेंज कीजिएगा या अभी इसमें जो हम लोग सेंटीमीटर को मीटर में चेंज करेंगे या नहीं करेंगे उसका आंसर उतना ही आएगा। अगर अगर हम लोग सेंटीमीटर को मीटर में चेंज करेंगे तो कट जाएगा, उसका आंसर भी आ जाएगा। तो इसे हम सेंटीमीटर में मीटर में नहीं चेंज करते हैं, आप आराम से मीटर कर मीटर में कन्वर्ट कर कर भी आप इसको बना सकते हैं। अगर इस तरह के क्वेश्चन जब आते हैं तो सेंटीमीटर आराम से, नहीं तो हम बना देते हैं। देखिए टू सेंटीमीटर है तो टू सेंटीमीटर को हम चेंज करेंगे मीटर में तो two into ten to power minus two, ठीक है, स्क्वायर हो गया। यहाँ पे देखिए okay, one by two K x square, तो टू टू जा half four into ten to the power minus four. ये हम लोग का जो दिया है वो है भी दिया है। एक लंबे स्प्रिंग को दो सेंटीमीटर खींचा तो इसकी स्थिति ऊर्जा होगी, ऊर्जा भी है, यानी भी हम लोग का हो गया इक्वेशन फर्स्ट। अब बोल रहा है कि इस स्प्रिंग को 10 सेंटीमीटर खींचा जाए तो इसकी स्थितिज ऊर्जा होगी। आपको एक मिनट, बोला 10 सेंटीमीटर खींचने में इसकी स्थितिज ऊर्जा होगी, तो पहले हम लोग फिर निकालेंगे यू बराबर हाफ के, यानी 10 सेंटीमीटर, 10 सेंटीमीटर फिर टेन टेन से हंड्रेड हो जाएगा, इसको स्क्वायर करेंगे और ten to two power minus four हो जाएगा, हो जाएगा। हम लोग डायरेक्ट हम डायरेक्ट इसको बना दिए हैं हाफ के एस स्क्वायर से एक्स का मान, फिर हम लोग 10 सेंटीमीटर खींचेंगे तो 10 सेंटीमीटर का स्क्वायर किए, 10 सेंटीमीटर को मीटर में चेंज करेंगे और उसके बाद स्क्वायर करेंगे तो देखिए टेन टेन जा हंड्रेड हो जाएगा, इसको स्क्वायर करेंगे तो, और उसके बाद टेन का पावर माइनस टू को स्क्वायर करेंगे तो टेन का पावर माइनस फोर हो जाएगा। अब इसको हम लोग यू बराबर ऐसे हम लोग लिख सकते हैं one by two K into twenty five into four into ten to the power minus four ऐसे लिख सकते हैं। तो इसका जो हम लोग का जो आंसर फाइंड होगा one by two K twenty five twenty five into four into ten to the power minus four. तो देखिए यहाँ पे one by two K four into ten to the power minus four को हम लोग भी लिख सकते हैं और उसके बाद जो ट्वेंटी फाइव बचा उसको ट्वेंटी फाइव लिख सकते हैं, ऐसे आराम से हम लोग फाइंड लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो आंसर आएगा ट्वेंटी फाइव भी, इसको आराम से आप फाइंड कीजिएगा तो इसका answer D will be right. सबसे पहले हम लोग यू निकालेंगे टू सेंटीमीटर के लिए, अब डायरेक्ट निकाल लीजिएगा यू बराबर हाफ के एस स्क्वायर से, तो टू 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 जो फोर हो जाएगा और ten to the power centimetre को मीटर में चेंज किए, देखिए यहाँ पे कोई प्रभाव नहीं पड़ा, हम लोग मीटर को सेंटीमीटर में चेंज किए तो क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन अगर आएंगे तो उसका कट जाता है सेम और उसके बाद इसका आंसर फाइंड हो जाता है। तभी बराबर one by two four into ten to the power minus four, ऐसे आप सेंटीमीटर को मीटर में चेंज कर बनाइएगा तो आपका आंसर मिलेगा। तो भी बराबर वन बाई टू।
टू का स्क्वायर किए फोर, यहाँ पे टू का स्क्वायर किए फोर इंटू टेन के बाद माइनस फोर। उसके बाद हम लोग फिर दस सेंटीमीटर जो खींचे तो दस सेंटीमीटर को खींचने पर यहाँ पर देखिए टेन टेन या हंड्रेड हो गया और ten to ten to the power minus two का हम लोग स्क्वायर किए तो ten to the power minus four हो गया है, तो वन बाई टू। अब देखिए सौ को हम लोग ट्वेंटी फाइव इंटू फोर लिख सकते हैं क्योंकि हम लोग को यहाँ पे भी का मान रखना है, तो one by two K into four into ten to the power minus four की जगह पे हम लोग भी रख दिए और भी की जगह रखने पर यहाँ पे ट्वेंटी फाइव बचा तो ट्वेंटी फाइव इंटू भी, तो answer D will be right. आप आराम से बना सकते हैं, इसे आप खुद से बनाइएगा आंसर निकल जाएगा। देखिए सारा क्वेश्चन आप खुद से बनाइएगा तो ज़्यादा बेटर रहेगा। वीडियो को पॉज कीजिए, खुद से क्वेश्चन बनाइए। देखिए यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए टारगेट किया गया है। प्रत्येक दस वोल्ट तक आवेशित पानी की चौंसठ बूंदे को मिलाकर एक बड़ी बूंद बनाई गई है। प्रत्येक दस बूंद every ten volt up to sixty four drops of charge mercury, mercury बोले sorry mercury has been made by mixing a big drop. The potential will be on the big drop each assume मान लीजिए कि each drop is rounded considered go. बोले प्रत्येक बूंद गोलाकार मानी जाए। प्रत्येक दस वोल्ट तक आवेशित पानी की चौंसठ बूंद को मिलाकर एक बड़ी बूंद बनाई गई है, बड़े बड़ी बूंद पर विभव होगा। तो सबसे पहले इसका हम लोग का फार्मूला पता होना चाहिए। इसका जो फार्मूला होता है डायरेक्ट इस फार्मूले को लगाइएगा, कलर चेंज कर दें आप, डायरेक्ट पहले इस फार्मूले को लगाइएगा, V is equal to N to the power, जितना बूंद चौंसठ बूंद दिया है तो चौंसठ बूंद यहाँ एन की जगह पर चौंसठ रख देंगे, इसका two by three into V होता है। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे चौंसठ को हम लोग रखेंगे, चौंसठ into two to power three into V का मान कितना हुआ है टेन। अब चौंसठ को हम लोग लिख सकते हैं फोर का पावर थ्री इंटू फोर का power three into two by three into ten. तो देखिए टेन थ्री थ्री कर जाएगा, फोर फोर या सिक्सटीन, फोर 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 का यहाँ पे बच्चा square into ten, sixteen into ten हम लोग जब करेंगे तो यहाँ पर आंसर आएगा वन सिक्सटी वोल्ट। आपका जो आंसर आएगा वन सिक्सटी वोल्ट। तो देखिए यहाँ पे आंसर ए will be आपका राइट है, आपका जो आंसर ए है राइट है। भी का मान सबसे पहले हम लोग निकालेंगे, इसका फार्मूला डायरेक्ट रखेंगे। अगर चौंसठ बूंद दिया हो, आठ बूंद मिलाकर दिया हो, जितना भी दिया है तो एन के जगह पे उसका मान रखेंगे, two by three into V रखेंगे। भी का मान जो दिया है तो चौंसठ इंटू टू टू चौंसठ का एन का पावर टू बाई थ्री, तो चौंसठ का power two by three into ten, four का फोर का क्यूब करेंगे और टू फोर का क्यूब करेंगे तो चौंसठ होता है और टू बाई थ्री को इससे मल्टीप्लाई करेंगे थ्री थ्री कर जाएगा। आप इसे फाइंड कर सकते हैं, आपको पता है कि आप इसे आराम से फाइंड कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट बोल देखिए सेमीकंडक्टर नहीं, ये गेट का है जो क्वेश्चन है, ये गेट का क्वेश्चन है। एक मिनट आप रुक जाइए थोड़ा।
दी गई सत्यता सारणी जिस गेट का है उसका नाम है, बताना है। देखिए ये आपका भी क्वेश्चन पूछा पूछा जा चुका है। दी गई सत्यता सारणी जिसका गेट का नाम है वह और गेट है, एंड गेट है, नॉट गेट या नॉर है। तो आराम से इसे फाइंड कर सकते हैं। अब ये है OR gate, so answer A will be right. Next जो ट्वेल्व क्वेश्चन, ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है, रेडियो सक्रिय विघटन के फलस्वरूप यूरेनियम का जो दिया का नाभिक पास्कल में बदल बदल जाता है, तो इस विघटन में उत्सर्जित कण है। देखिए इसको आगे बढ़ाते हैं। The nucleus of uranium to Pascal as a result of radioactive dissolution, the particle emitted in this dissolution are. देखिए इसको बताना है तो आपको पता होगा, और जब हम लोग यूरेनियम में से अल्फा कण निकलेगा तो अल्फा कण जब हम निकलता है तो आपको पता है कि इसके परमाणु जो द्रव्यमान है तो उसमें चार की कमी होती है और जो परमाणु संख्या है उसमें दो की कमी होती है। तो यहाँ पे यूरेनियम में से हम मान लीजिए एक अल्फा पार्टिकल्स निकालेंगे तो इसमें बचेगा हम लोग पर टू थर्टी फोर बचेगा, यूरेनियम का टू थर्टी फोर बचेगा। और नाइन्टी टू में से जब हम लोग निकालेंगे एक अल्फा कण निकालते हैं तो उसका परमाणु संख्या में दो की कमी होती है तो नाइन्टी हो जाएगा। उसके बाद देखिए फिर यहाँ पर इसका चेंज पास्कल इतना में हो जाता है, नाइन्टी वन पास्कल का पावर ये जो टू हंड्रेड थर्टी फोर दिया इसका बाहर दिया है और नाइन्टी वन दिया है इसका परमाणु संख्या दिया है, तो इसमें बदल जाता है। तो इस विघटन में उत्सर्जित कौन है, तो देखिए इसमें जो नाइन्टी हुआ तो ये एक अल्फा कण हो गया, और जो अल्फा कण है उसमें से एक बीटा कण जब निकलता है तो बीटा कण निकलता है तो इसमें जो परमाणु संख्या में एक वृद्धि हो जाता है और जो परमाणु द्रव्यमान है उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है, यानी पास्कल जो है आपका टू थर्टी फोर। सो आपका जो आंसर है यानी इसमें से एक अल्फा कण एवं एक बीटा कण निकला है, so answer B will be right. आपका आंसर जो बी है वो राइट है। आप इसे देख सकते हैं क्योंकि जब अल्फा कण निकलते हैं तो उसके परमाणु संख्या में दो की कमी होती है और परमाणु भार में चार की कमी होती है, और जब बीटा कण निकलता है तो उसके परमाणु संख्या में एक की वृद्धि होती है और परमाणु द्रव्यमान में कांस्टेंट रहता है, यानी इसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है। देख लीजिए आप इंग्लिश में भी देख सकते हैं, one proton and one neutron, one alpha particles and one beta particles, two beta particles and one neutron, and two beta particles and one proton. इसका आंसर जो होगा वो होगा one alpha particle and one beta particle. So answer B will be right. Next देखिए कथन एक है, कथन फर्स्ट है जो बोल रहा है एक चमगादड़ अपने शिकार को रात के अंधेरे में पकड़ सकता है, पकड़ सकते हैं। कथन जो सेकेंड है, देखिए कथन सेकेंड है, चमगादड़ सब पारस्वर्य पराश्रव्य ध्वनि का उत्पादन और संसूचन भी कर सकते हैं। थोड़ा इंग्लिश पढ़ने में थोड़ा कठिनाई होती है। स्टेटमेंट फर्स्ट है bats catch their prey in the dark of night. Statement second जो bat altruism can also produce and detect sound. देखिए कथन एक सही है या कथन दो सही है या दोनों गलत है या दोनों से कोई सही नहीं है। कथन फर्स्ट और कथन दोनों सेकंड दोनों सत्य है तथा कथन फर्स्ट और कथन सेकंड का सही स्पष्टीकरण है। बिल्कुल ये जो बात बोल रहे हैं आंसर ए जो बोल रहे हैं वो सही है। कथन एक और कथन दो असत्य भी गलत है। कथन फर्स्ट और कथन दो सत्य है परंतु कथन कहना स्पष्टीकरण नहीं है। नहीं, बिल्कुल इसका स्पष्टीकरण है। चमगादड़ रात को शिकार में अपना करता है। देखते हैं कि आप गुफा में ये उल्टा लटका रहता है और जो पराश्रव्य ध्वनि का उत्पादन करता है जिससे वो इंडिकेट उसको मिल जाता है कि मतलब उससे ही हम लोग जैसे रात में जब चमगादड़ उड़ता है तो वो पराश्रव्य वेव निकालता है, उसी के अनुसार वह उसी के अकॉर्डिंग उसी के रिगार्डिंग वो आगे बढ़ता है उस तरंग के माध्यम से। क्यों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन पूरा है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन से एक वायु में ध्वनि तरंगों उत्पादित ध्वनि तरंगें उत्पादित नहीं होता? Which one of the following does not produce sound wave in air. तो जो ध्वनि तरंग में होता है वो ध्वनि तरंग में ध्रुवण का गुण हम लोग नहीं देखते हैं। ध्वनि तरंग में जो होता है उसमें ध्रुवण का गुण नहीं पाया जाता है, इसलिए इसका आंसर होगा ए। ये भी क्वेश्चन आपके वेब से क्वेश्चन एक जरूर पूछता है, एक दो क्वेश्चन आपका वेब से पूछे पूछता ही है, जिसे हम आप practiceset में आपको करा देंगे। नेक्स्ट बोला एक्स किरणों की वेदन क्षमता किसके द्वारा बढ़ाई जा सकती है? तो जो एक्स किरण की वेदन क्षमता है, एक मिनट, एक्स किरणों की वेदन क्षमता किसके द्वारा बढ़ाई जा सकती है? तो बोल रहा है तंतु में धारा घटाकर, तंतु में धारा घटा बढ़ाकर घटाकर, कैथोड एवं एनोड के बीच विभवांतर घटाकर, या कैथोड एवं एनोड के बीच विभवांतर बढ़ाकर। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा डी। देखिए विभवांतर बढ़ाने से जो इसका इलेक्ट्रॉन का ऊर्जा, इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा जो है वो वृद्धि होती है, जिसके कारण इसका एक्स रेज जो एक्स रेज का वेदन क्षमता है वो बढ़ जाता है। तो इसका इंग्लिश में देखते हैं, by which can X X rays be enhanced by increasing the current in the fiber. The current in the fiber is reduced by cathodes and anodes, decreasing the voltage between the anode, increasing the voltage between the cathode and the anode. तो आपका जो आंसर फोर होगा राइट होगा, आपका answer D will be right. Sorry यहाँ पे A B C D four हो गया, मान लीजिए यहाँ पे डी है, so answer D will be right. विभवांतर बढ़ाकर हम लोग उसका भेदन क्षमता बढ़ा सकते हैं। देखिए इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे तो आप एलिमिनेट करना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि इसके बारे में अगर आप नहीं जानते होंगे आप इसे नहीं बता पाएंगे। सो इसका डी होगा, आप इसे रट लीजिएगा।
ज़्यादा बेटर होगा। आप इसे रट लीजिएगा, आप आराम से इसे कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक उत्तल लेंस को कांच के अपवर्तनांक से अधिक अपवर्तनांक वाले द्रव में डुबाया गया है, यह व्यवहार करेगा अपसारी लेंस की तरह, कांच की तरह, अभिसारी लेंस की तरह, या इनमें से कोई नहीं। सॉरी, जो डी है इनमें से कोई नहीं है, इनमें से कोई नहीं। The a north lens is a north lens is immersed in a liquid with a refractive index greater than the refractive index of the glass. It will behave like a divergent lens, like a flat यानी समतल की तरह, फ्लैट यानी समतल, समतल की तरह, बी जो है वो समतल की तरह है, सी अभिसारी लेंस की तरह, या डी इनमें से कोई नहीं। A divergent lens, a divergent lens like a flat, like a flat converging lens, like none of these. इसका जो आंसर होगा वो होगा बी, समतल की भांति, समतल की भांति यह व्यवहार करे। एक उत्तल लेंस को कांच का अपवर्तनांक से अधिक अपवर्तनांक वाले द्रव में डुबाया जाता है, यह व्यवहार करेगा समतल की तरह। तो आंसर आपका बी will be right. आप इसे सही कर लीजिएगा, यहाँ पे समतल की तरह होगा। नेक्स्ट है, पृथ्वी तल से एच ऊंचाई पर जी के मान में उतना ही परिवर्तन होता है जितना पृथ्वी के भीतर एक्स गहराई पर तब पर तथा तब एक्स बराबर होगा। देखिए इसे आप जब सोल्यूशन इसका जो है वो सोल्यूशन थोड़ा बड़ा है, सोल्यूशन आप सोल्यूशन को मत देखिए, आप इसका डायरेक्ट आंसर याद रखिए। एक्स बराबर हो जाएगा आपका टू एच। देखिए एक्स बराबर टू एच इसलिए होगा क्योंकि पृथ्वी के मान लीजिए जब पृथ्वी के 20 सेंटीमीटर 20 मीटर ऊंचाई पर जाइएगा तो जब गहराई में इसका जाइएगा 40, सॉरी एक्स बराबर टू एच यानी जो आपका पृथ्वी के एच ऊंचाई तक जाइएगा और पृथ्वी के अंदर टू एच गहराई तक जाइएगा तो उसका जो जी का मान होगा दोनों का बराबर होगा। मान लीजिए अगर आप 20 मीटर ऊपर जाते हैं तो जितना जी के मान में जितना परिवर्तन होगा उतना ही अगर आप 40 मीटर नीचे जाते हैं अंदर पृथ्वी के अंदर तो वहाँ पे परिवर्तन होगा बराबर होगा, दोनों का परिवर्तन जो होगा वो बराबर होगा। सो आपका जो आंसर होगा ए will be right. इस पे न्यूमेरिकल बेसिक भी क्वेश्चन पूछ सकता है। अगर पूछेगा कि पृथ्वी से 20 सेंटी 20 मीटर ऊंचाई पर जी के मान में उतना ही परिवर्तन होता है जितना कि पृथ्वी की भीतर डैश मीटर गहराई पर तथा तब उसका मीटर होगा कितना होगा, ऐसे भी आपको न्यूमेरिकल दिया जा सकता है, बनाया जा सकता है। तो मान लीजिए ऊपर दे देगा कि 20 मीटर जाने पर जिसके जी में जितना परिवर्तन होगा इसके अंदर पृथ्वी के अंदर जाने में उसका जी के मान में कितना पर, परिवर्तन बराबर होगा तो उसका कितने अंदर जाने में उसका जी में परिवर्तन बराबर होगा, तो आपका जो मीटर होगा वो चालीस हो जाएगा। अगर बीस देगा ऊपर तो नीचे हो जाएगा चालीस, अगर नीचे देगा दस तो ऊपर हो जाएगा पाँच। तो आप आराम से इसे रिलेट कर कर बना सकते हैं। नेक्स्ट है अठारह, एटी नंबर क्वेश्चन, जल के भीतर वायु का बुलबुला कैसे लेंस, किस मतलब किस तरह के लेंस की तरह व्यवहार करेगा? जल के अंदर वायु का बुलबुला जो है वो अवतल लेंस की भांति व्यवहार करता है। ये आपके ट्वेल्थ में भी क्वेश्चन पूछ, पूछा जा चुका है। ट्वेल्थ में भी इस तरह के क्वेश्चन आते हैं, बी एच यू वगैरह में भी क्वेश्चन इस तरह के पूछे जाते हैं, बी एच यू में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और आपके नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं नाइनटीन नंबर क्वेश्चन, सरल आवर्त गति के समीकरण y बराबर zero point five sine omega t, zero point five sine hundred omega t है तो आवृत्ति होगा। देखिए यहाँ पर zero point hundred pi t होगा। तो इसका जो हम लोग का आवृत्ति निकालना, आवृत्ति हम लोग को निकालना है तो ओमेगा बराबर two pi by T, two pi by T होता है। ओमेगा का मान दिया है हंड्रेड, हंड्रेड पाई दिया है, सॉरी हंड्रेड पाई और two pi by two, one by T को हम लोग यहाँ पे टू पाई एन भी लिख सकते हैं। तो यहाँ से पाई से पाई काट देंगे, टू से हंड्रेड काटेंगे तो फिफ्टी होगा। तो यहाँ पे जो आंसर होगा आपका एन बराबर फिफ्टी हर्ट्ज। आप इसे आराम से फाइंड कर सकते हैं। इस आपके बाद नेवी में ये आपका क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी नंबर, किसी अवरोध की, देखिए किसी अवरोध की कोर से प्रकाश का मुड़ना कहलाता है। Turning of light from the core of a period is called deflection, diffraction, refraction या डिस्टॉर्शन, डिस्टॉर्शन। इसका जो आंसर होगा विवर्तन होता है। किसी अवरोध के कोर से प्रकाश का मुड़ना कहलाता है विवर्तन। तो जो आपका आंसर होगा डी, बी will be right. यदि अंग, यदि यंग का द्विछिद्र रेखा छिद्र प्रयोग वायु के स्थान पर, वायु के स्थान पर पानी में किया जाए तब फ्रिंज की चौड़ाई परिवर्तित नहीं होगी, फ्रिंज की चौड़ाई में वृद्धि होगी, फ्रिंज की चौड़ाई में कमी होगी या कोई भी फ्रिंज प्राप्त नहीं होगा। आपका जो इसका आंसर होगा वो होगा सी, फ्रिंज की चौड़ाई में कोई कमी, चौड़ाई में कमी होगी। If Young या if Young two lines use in done in the pan instead, instead of air then the width of the fringe will not change, the width, the width of the fringe will increase, the width of the fringe will be less, no fringe will be obtained. इसका आंसर हो जाएगा आपका सी, फ्रिंज की चौड़ाई में कमी होगा। यदि यंग का द्विछिद्र रेखा छिद्र प्रयोग वायु के स्थान पर पानी में किया जाए तब इसका जो फ्रिंज की चौड़ाई में कमी हो जाता है। So answer C will be right. Next देखते हैं हम लोग एमीटर होता है, जो एमीटर को विद्युत परिपथ में जोड़ा जाता है, एमीटर को विद्युत परिपथ में जोड़ा जाता है श्रेणी क्रम में, समांतर क्रम में, मिश्रित क्रम में या इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर होगा ए, एमीटर को हम लोग विद्युत परिपथ में श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं।
धारा मापने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी परिपथ में स्रोत द्वारा प्रदत्त शक्ति अधिकतम होती है जब ओमेगा एल बराबर ओमेगा सी, ओमेगा एल बराबर वन बटा ओमेगा सी, ओमेगा एल बराबर वन बटा ओमेगा सी का स्क्वायर और ओमेगा एल बराबर रूट अंडर ओमेगा सी। इसका जो आंसर होगा वो होगा ओमेगा बराबर वन बटा ओमेगा सी, क्योंकि अनुनाद की स्थिति में ही किसी परिपथ में स्रोत द्वारा प्रदत्त शक्ति अधिकतम होती है। तो ओमेगा एल बराबर वन बटा ओमेगा सी, तो इसका हम लोग लिखते हैं कभी कभी ओमेगा स्क्वायर बराबर वन बटा एल सी या ओमेगा बराबर वन बटा root under L C. सो ये आपका आंसर होगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, शुद्ध शुद्ध प्रेरकत्व में छः शुद्ध प्रेरकत्व में छह औसत शक्ति होती है। L I square L S L I square by four L I या इसमें शून्य होगा। तो शुद्ध प्रेरकत्व में औसत शक्ति जो होती है वो होगा शून्य, क्योंकि यहाँ पे इसका जो मान आता है थीटा का जो मान आता है शुद्ध प्रेरकत्व में प्रेरकत्व लगाते हैं तो इसमें धारा का मान पाई बाई टू उस कला से पीछे होता है। और यहाँ पे वोल्टेज, ये एसी करंट का क्वेश्चन है, अल्टरनेटिव करंट का। यहाँ पे जो थीटा का मान है होगा, यहाँ पे थीटा का जो मान है वो पाई बाई टू होगा। थीटा का मान पाई बाई टू होगा तो यहाँ पे कॉस एक कॉस फाइव कॉस फाई का मान वन बाई टू रखेंगे, फाई कॉस थीटा की जगह पे पाई बाई टू रखेंगे तो यहाँ पे पाई बाई टू का मान होता है जीरो। तो यहाँ पे कॉस फाई का मान जो शक्ति गुणांक होता है, अगर थीटा का मान पाई बाई टू रखेंगे तो इसका हो जाएगा आंसर जीरो। सो इसलिए इसका आंसर जो होगा वो डी होगा। शुद्ध प्रेरकत्व में क्षय औसत शक्ति होती है शून्य। ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन देखते हैं, दो कणों की प्रत्यास्थ टक्कर में संरक्षित रहता है प्रत्येक कण की चाल, प्रत्येक कण का रेखीय संवेग, प्रत्येक कण की गतिज ऊर्जा या रेखीय संवेग एवं गतिज ऊर्जा। In the elastic collision of two particles is preserved the speed of each particles, the linear momentum of each particles, the kinetic energy of each particle, the linear momentum and kinetic energy. इसका आंसर जो होगा वो डी होगा, रेखीय संवेग एवं गतिज ऊर्जा। दो कणों की प्रत्यास्थ टक्कर में संरक्षित जो होता है वो रेखीय संवेग एवं गतिज ऊर्जा। अगर अप्रत्यास्थ होता है तो उसमें जो होता है वो उसमें सिर्फ संवेग कंजर्व होता है, लेकिन इसमें जो होगा अगर ऐसा कोई भी टक्कर हो उसमें हमेशा मोमेंटम कंजर्व होता है, लेकिन इसमें प्रत्यास्थ बोल रहे हैं इसलिए इसका आंसर होगा डी। तो चलिए आपका जो मॉक टेस्ट हुआ वो समाप्त हुआ है। ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है, twenty five out of twenty five question most important target question है जो आपके एग्जाम में सीधा हिट करेगा। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिए, जिससे कि हम अगला वीडियो डालें, अपलोड करें तो सबसे पहले आपके पास पहुँचे। सो इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।